ये जूस वगैरह सस्ते लगे हुए हैं, सारा का सारा खाली कर दिया लोगों ने। तो अब आती है सबसे ज़रूरी चीज़, दूध। तो अभी हम पहुंच चुके हैं इंडियन ऑयल में। अब मैं आपको दिखाता हूं इंडियन के प्राइसेस। ये हेलो एवरीवन, तो आज मौसम बाहर बढ़िया हुआ है, धूप निकली हुई है और इतनी ज़्यादा ठंड भी नहीं है, टेम्परेचर भी 6 डिग्री है बाहर। तो मैं ऑलमोस्ट कुछ 4 महीने के बाद इंडिया से आया हूँ और कुछ 4.5 महीने के बाद, 5 महीने के बाद मैं ग्रोसरी करने जा रहा हूँ। आज इन्फ्लेशन ने हदें क्रॉस कर दी है और बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई है। Anyways, welcome back to KandaVlog. ये नए हैं, मेक श्योर चैनल सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके सुनाओ कैसे लगी video. Let's start this beautiful day with this beautiful vlog. तो आज की वीडियो है हमारी ग्रोसरी शॉपिंग की वीडियो। मैं 4 महीने के बाद इंडिया से आया था और जब मैं ग्रोसरी शॉपिंग करने गया मैं चौंक गया था ग्रोसरी के प्राइसेस देख कर कि इतने ज़्यादा प्राइस इंक्रीज़ हो गए हैं जो एकदम से। हर साल ना गवर्नमेंट रिपोर्ट निकालती है जिसमें से ये प्रेडिक्ट करते हैं कि इतनी इन्फ्लेशन होगी अगले साल और इतने प्राइसेस इंक्रीज़ होंगे ग्रोसरी के। फिर पता चलता है कि at the end of the year कि उससे ज़्यादा हुए कि कम हुए। जैसे कि आप इस रिपोर्ट पर देख रहे हो ना, 2021 में रिपोर्ट निकाली गई थी 2022 के लिए, जिसमें ओवरऑल इन्होंने इंक्रीज बताया था कि 5 to 7% का इंक्रीज होगा ग्रोसरी के ऊपर, लेकिन असल में 10.3% का इंक्रीज हुआ इन्फ्लेशन की वजह से ग्रोसरी के ऊपर। लेकिन 2022 तो निकल गया, अब बात करते हैं 2023 की। 2023 के लिए क्या एक्सपेक्ट किया गया था? 2023 के लिए जो इन्होंने प्रेडिक्ट किया है that is 5 to 7% की 5 से 7% ग्रोसरी के प्राइसेस बढ़ सकते हैं 2023 में। और आज की वीडियो में आपको एक्चुअल प्राइसेस दिखेंगे। मैं वॉलमार्ट जाऊंगा शॉपिंग करने, तो make sure please do hit the like button below और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको क्या लगता है कि कनाडा में मिनिमम वेज पर सर्वाइव करना अभी भी इजी है या फिर नामुमकिन हो गया है, because घर के रेंट बढ़ गए हैं, ग्रोसरी के प्राइसेस बढ़ गए हैं। तो कमेंट जरूर करना। और मुझे so let's start with strawberries. और इन डब्बा इन्होंने छोटा कर दिया है, पहले बड़ा होता था, अब तो बहुत पतला सा डब्बा कर दिया है इन्होंने। तो ये देखो उल्ली भी लगी हुई है, मतलब देख कर लिया करो अगर कुछ भी आपने लेना है। बस अब देखते रहो ग्रोसरी के प्राइसेस। 597 की स्ट्रॉबेरीज मिल रही हैं, ले लो कोई बढ़िया सी।
इंस्पेक्शन कर रही हूँ मैं अभी इसकी। खराब है, नीचे से खराब हो जाती है।
सामान यहाँ पे ख़राब निकलता है।
अगर एक भी खराब होगी ना, ये देखो ऐसे ऐसे हो जाती हैं, ये देखो लगी पड़ी है, सभी खराब हो जाएंगी ये।
हाँ यार बहुत कुछ महंगा हुआ पड़ा है। ये वाले ऑरेंज है 697 के 2 LB, 2 LB। इससे भी महंगे वाले आपको दिखाऊं, ये देखो $9 के 3 LB। हर एक चीज़ का प्राइस मतलब बढ़ा हुआ है। एप्पल तो यहाँ पर बहुत तरह के आते हैं और सबसे महंगे वाले एप्पल है ये वाले 3 LB $8 के। एवोकाडो का प्राइस देख रहे हो $7 के 5 एवोकाडो, $7 के, $1 से भी ज़्यादा एक एवोकाडो पड़ रहा है।
अब आ रहे हैं वेजेस की तरफ। धनिया की एक गुच्छी $2 की, 120 रुपये। मैं कंपेयर नहीं कर रहा इंडिया के साथ, लेकिन अभी इंडिया से आया हूँ ना, तो इसलिए मुझे ऐसा फील हो रहा है कि काफ़ी ज़्यादा महंगा है यहाँ पर सामान। ये इतनी सी गुच्छी आपको मिलेगी $2 की।
ਦੁੱਧ ਲੈਣਾ ਹੋਇਆ
ओ my goodness, गोभी का फूल $6 का गोभी का फूल हुआ पड़ा है। तो डर गया देखकर इसको। $1.50 की मूली, 326 पर केजी। लेकिन ये कैरेट्स है, ये वाली जंबो कैरेट्स है, ये वाली 147 पर LB। Shimla मिर्च वगैरह ज़रूर ले सकते हैं, ये 297 की पर LB लगी हुई है। 167 का कुकम्बर, टैक्स डालकर 2 का ही बढ़ जाएगा। $2 का एक खीरा देखना, $2 के पर LB, $4.50 के 1 किलो टोमेटोज। शुक्र है सस्ता लगा हुआ है थोड़ा सा आटा। तो मुझे जितना भी मैंने सुनने में आया है मेरे कि इसका प्राइस ऑलमोस्ट $25 $27 हो चुका था, लेकिन अभी पता नहीं क्यों इतना सस्ता लगा हुआ है 1847 का। मैगी का प्राइस अभी भी सेम ही है, देखो 39 सेंट का एक पैक और 137 का ये बड़े वाला पैक है जिसमें 4 आती हैं। लेकिन मैं ये छोटे वाले लूँगा क्योंकि घर में जो हालत चल रही है ना कॉकरोचेस की, तो मैं नहीं चाहता कि मैगी के पैक में खुले रखूँ, ओपन रखूँ। ये पनीर देखो, ये कितना है इसमें, 225 ग्राम पनीर $8 का। ओ my God, दही का प्राइस देखना। पहले जब मैं लेता था 3 for 6 होते थे, फिर 7 हुए, अभी 4 महीने के बाद आया 3 for 9, सीधा $2 इंक्रीज हो गया यार। और ये आ गया इधर अपना डिपार्टमेंट चिकन। अब चिकन देखो ज़रा, अब ये जो खाते हैं उनके लिए तो बहुत ज़रूरी चीज़ है ना। अब ये चिकन लेग पीस है, देखो 1.6 kg का है ये, और ये $15 का है। मतलब ये वेट के हिसाब से इसका प्राइसिंग की होती है इन्होंने। ये थोड़ा सा उससे वेट कम है तो फिर ये ऑलमोस्ट $14 का है। इधर आ जाओ आप, so this is chicken breast, so this is for $13, almost 1 kilo $13 का मिल रहा है। और इस साइड आपको दिखेंगे सारे के सारे जूसेस। अब ये देखो सिंपली ऑरेंज का जूस $8 का लगा हुआ है, $8 का 2.63 लीटर। अब ये देखो ये आइल्स खाली पड़ी हुई है ना, तो ये कौन सी आइल्स खाली है, ये जूस वगैरह सस्ते लगे हुए हैं। ये वैसे इनका नॉर्मल प्राइस 5.78 था, लेकिन आज 3.17 लगे हुए हैं, तो ये सारा का सारा खाली कर दिया लोगों ने। तो अब आती है सबसे ज़रूरी चीज़, दूध। अब दूध के प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा महंगा हो चुका है, 6.78 का लगा हुआ है 4 लीटर दूध। और अगर आपने लेना है 2 लीटर वो है $4.08 का। लेकिन जी these are necessities जो आपको चाहिए चाहिए, अब चाहे महंगी हो सस्ती हो आपको लेना ही पड़ेगा खाने पीने के लिए। लेकिन एग्स का प्राइस अभी भी ऑलमोस्ट सेम है, 10.92 के 30 अंडे। हम यही वाले लेंगे, ये वाले हमें काफ़ी महंगे पड़ेंगे तो हम 30 अंडे ही लेंगे।
प्राइस चेक करो इसका, 877 है वॉलमार्ट में।
ये देखो, ये आ गई फ्रोज़न वेजेस। हम यहाँ पे फ्रोज़न जो वेजेस लेते हैं मोस्टली ये वाली लेते हैं। ये जो मिक्स वेज होती हैं इसमें कटिंग हुई 597 का एक पैक लगा हुआ है, 2 kg का एक पैक। सब बारी आई है चावलों की। चावल तो हमने पिछली बार लिए ही नहीं थे। सितारा के बासमती राइस लगे हुए हैं और ऑलमोस्ट 3.75 kg $10। और इधर ये लगे हुए हैं 3.75 किलो ऑलमोस्ट $16 के। और ये है सितारा के, ये दोनों सितारा के ही लगे हुए हैं। और ये है रॉयल ऑथेंटिक बासमती राइस, इसमें भी सेम है, this is same price.
97।
मतलब चावल भी काफ़ी महंगे हुए पड़े हैं। अब देखो, अगर आपने ये पता नहीं इसमें क्या ख़ास है, मुझे समझ नहीं आ रहा। 181 1.81 kg $12 के। सो ये रही कॉफ़ी नेस्कैफ़े की, काफ़ी तरह की होती है इनके पास, लेकिन जो ओरिजिनल होती है बस वही नहीं होती। ये है 444 सेंट की, ये तो चाहिए ही चाहिए। और अगर आपको टी इंडिया चाहिए, जिंजर चाय 597। तो अभी हम पहुंच चुके हैं इंडियन आयल में। अब मैं आपको दिखाता हूँ इंडियन के प्राइसेस। ये हैं देखो बूंदी जो दही में डालते हैं हम, 367 की। ये है एक छोटे से बिस्किट, इतना सा पैकेट ट्रीट का 107 का। ये है सोन पापड़ी पतीसा, इतना सा, ये है 297 का किया।
ये है सेवियां बिना अंडे दियां।
तो ये है गच्चक यहाँ पर पड़ी हुई 347 की। अब ये जो आप देख रहे हो ना छोटे छोटे पैकेट हल्दीराम्स के, अब ये स्नैक्स टाइप होते हैं ना, ये पहले $1 के आते हैं और अब एक पैकेट हो गया है 177 का, ये 137 का, ये 65 सेंट का। और ये नीचे और भी पड़े हुए हैं, जैसे वो रस पड़ा हुआ है 277 का। ये देखिए।
ये देखो अभी कितने सारे मसाले रख लिए हैं वॉलमार्ट में। पहले बहुत कम होते थे, मतलब यहाँ पर ये सारे के सारे मसाले <laughs> पहले नहीं होते थे, अभी रखे हैं इन्होंने। ये garlic and ginger garlic paste 397 का। ये देखो शोले मसाला, पता नहीं क्या क्या रखा हुआ है। एक एवरेस्ट के पड़े हुए हैं, नेशनल के पड़े हुए हैं, और इधर टाटा के भी रखे हुए हैं, शान के भी रखे हुए हैं, सारे के सारे। लेकिन एक पैकेट 144 का है। सबसे महंगे मुझे ये लग रहे हैं एवरेस्ट के 227 का, ये है 177 का। यही वाली सेम केचप पहले आती थी कुछ $2 की, और अभी ये $3.07 की। सारा कुछ मतलब थोड़ा सा एक्सपेंसिव तो हो रहा है, भले ही एक एक डॉलर बढ़ा है, लेकिन सारा कुछ बड़ा ज़रूर है। अब ये वाले जो आलू हैं वो है 797 के, ये वाले हैं 697 के, लेकिन हम यही वाले लेते थे पहले भी I think. अब ये भी देख कर लेने पड़ेंगे क्योंकि काफ़ी बीच में से ख़राब भी होते हैं, तो इसलिए देख कर ही लेना पड़ता है सामान। अभी अभी ब्रेड लेकर आई है जैस्मिन, कितने की है बोलो?
2 for 6, एक 4 की है, 370 की है। पहले ये 260 समथिंग की होती थी एक, अभी 2 6 की मिल रही हैं और एक है 367 की, ऑलमोस्ट $4 की है।
मतलब एक $4 की। लेकिन दो ब्रेड बंदे ने करनी क्या है, बात तो ये है ना। ब्रेड तो वैसे भी हम ज़्यादा टाइम के लिए रख नहीं सकते, बस थोड़ा ही टाइम चलती है। जैसे ये वाली ब्रेड की एक्सपायरी डेट है मार्च 22। अभी ग्रोसरी हमने जो जो खास खास चाहिए था ना वही लिया है सामान, और बाकी अभी मुझे चाहिए ये, पता नहीं क्या कहते हैं इसको, लेकिन मैंने सुना है कि इसको लूफा कहते हैं। <laughs> पता नहीं लूफा कहते हैं या क्या कहते हैं, मुझे बताना ज़रूर ठीक है कमेंट्स में। और
ਹੁਣ ਤੋਰੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਦੱਸ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ।
हाँ, बचपन में हम जब गांव में रहते थे तो ये जो सूखी हुई तोरी नहीं होती, आप भी करते होंगे, हम भी करते थे, तो उसको यूज़ किया करते थे नहाने के लिए। तो अब मोस्टली ये ओल्ड स्पाइस यूज़ करता हूँ बॉडी वॉश, तो इसको उसके ऊपर डालो और यूज़ कर लो। तो अभी हमने जितनी ग्रोसरी की है ना उसके लगे हैं $115। तो अभी अभी अंदर ग्रोसरी करके आए हैं, काफ़ी ज़्यादा सामान ले लिया, आपने देख लिया होगा क्या क्या लिया है। और ये ग्रोसरी एक ऐसी चीज़ है कि हमें हमेशा ही बाय करनी पड़ती है, वह जितना मर्जी प्राइस ऊपर चला जाए। तो बहुत ज़रूरी सामान था, बस वही लिया है। और इसका टोटल बिल बना $120।
लेकिन because of neo मुझे इसका कैशबैक आया है। अगर हम किसी और स्टोर में जाते हैं, किसी let's say किसी रेस्टोरेंट पर जाते हैं या फिर किसी और हम ग्रोसरी स्टोर पर चले जाते हैं जो कि नियो का पार्टनर है, वहाँ पर 5%, 10%, 15%, 20% तक भी उसका कैशबैक आता है कभी कभी मुझे। So that's a big benefit. और हाँ, सबसे बढ़िया बात जो इसकी ये है कि आप इसका प्रीपेड कार्ड यूज़ कर सकते हो। अगर आपको क्रेडिट कार्ड नहीं मिल रहा उस पर भी आपको कैशबैक आएगा। तो जरा खुद सोच कर देखो, if you are spending, spend smartly. ये मैंने बहुत बड़ी गलती की थी जब मैं स्टूडेंट था, मैंने कैशबैक वगैरह क्रेडिट कार्ड्स या फिर डेबिट कार्ड्स जैसे नियो जैसे बैंक अकाउंट्स पर मैंने ध्यान नहीं दिया। लेकिन इस वक्त ये मेरा फेवरेट बैंक बन चुका है और आप इस बैंक पर अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो। जो इसका 2.25% इंटरेस्ट रेट आता है ना, उसी की वजह से काफ़ी ज़्यादा पैसे सेव होते हैं। अगर आप इसमें अपने पैसे सेव करोगे तो मंथली आपको इंटरेस्ट आएगा and you will save lot of money. So finally we are back at home. अपनी ग्रोसरी हो गई है, लेकिन इतना ज़्यादा टाइम लग गया ना आज ग्रोसरी को यार, मतलब 3 घंटे मेरे ख़राब हो गए मेरे। मैंने वीडियो वगैरह अपनी एडिट करनी थी, लेकिन बहुत ज़्यादा टाइम लग गया आज मे भी वीडियो की वजह से। लेकिन यही मुझे एक चीज़ पसंद नहीं है यहाँ पर कि हमें छोटी छोटी चीज़ लेने के लिए जाना पड़ता है बड़े बड़े स्टोर्स में, यहाँ पर फिर इतना बंदा घूमता है, फिर टाइम लग जाता है। एनीवेज, तो अभी ये देखो अभी तक सेटिंग नहीं की हुई ग्रोसरी की, यहीं पर ऐसी पड़ी हुई है ये सारी की सारी, अभी हमें रखनी भी पड़ेगी। मुझे भूख बहुत लगी थी तो घर पर आते ही मैं सबसे पहले खा रहा हूँ ऑरेंज।